सबास बेस्ट क्लासिस में आज हम आपको लसी के तीन जबरदस्थ फ्लेवर्स बनाना सिखाएंगे सबसे पहले हम पिस्ता फ्लेवर्ड लसी बनाएंगे इसके लिए हम लेंगे दही एक कप और दूद आधा कप लिया है मैंने शकर लिए है आधा कप शकर की क्वेंटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और क्रीम लिए है मैंने आधा कप आधा कप कंडेंस्ड मिल्क लिया है और दो टीस्पून पिस्ता आइसक्रीम पाउडर लिया है मैंने और आईस क्रीम एसेंस लिया है, पाउ टीस्पून के आसपास, यानि वन बाई फोर. और अब हम मिक्सर के जार में ये सारी चीजे डाल देंगे, मैंने इसमें दही डाल दिया है, दूद डाल दीजिए, और शकर डाल दीजिए, क्रीम डाल दीजिए और अब कंडेंस्ट मिल्क भी डाल दीजिए यहां मैंने आइस्क्रीम पाउडर डाल दिया है पिस्ता आइस्क्रीम पाउडर आप चाहें तो कोई और भी फ्लेवर का आइस्क्रीम पाउडर ले सकती है इसके बाद मैंने एसेंस डाल दिया अब मैं इसे गुमा लूँगी ठीक है तो हमारी लसी तयार हो चुकी है क्रीम डालते वक्त या मलाई डालते वक्त ख्याल रखिए कि इसे बहुत जादा ना गुमाएं वरना मक्षन निकलाएगा इसमें बर्फ डालकर सर्फ कर दीजी अब मैं मैंगो लसी बनाना आपको बताऊंगी मैंगो लसी बनाने के लिए हम लेंगे ये सारी चीजें सबसे पहले मैं इसमें दही डाल दूँगे और उसके बाद हम इसमें शकर डालेंगे और मैंने यहाँ पर दूद डाल दिया है यहां मैं half cup के असपस दूद डाल रही हूं मैं और मैं इसमें डाल दूँगी आम के pieces यानि मैंने half आम के pieces इसमें डाल दिये है और अब मैं इसमें essence डाल दूँगी यहां मैंने ice cream essence डाल दिया है powder spoon एक बार blend करने के बाद इसमें cream add कर लीजिए हमें cream को बहुत जाद ब्लेंड नहीं करना है वरना मक्षन निकलाता है यानि अब मैं इसमें ice cream डाल रही हूं ice cream डालने के बाद थोड़ा सा ब्लेंड करिए तो हमारी mango lassi तयार हो चुकी है आप इसमें बर्फ डाल कर या इसे बहुत जाद थंडा करकर सर्व करें अब मैं आपको कुल्फी वाली मलाईदार लसी बनाना सिखाऊंगी इसके लिए हम लेंगे half cup cream और एक cup मैंने दही लिया है बहुत गाड़ा दही है ये और इसके बाद हम लेंगे आधा cup दूद और शकर लिया है मैंने आधा cup के आसवास condensed milk लिया है आधा cup से थोड़ा सा कम और आईस क्रीम एसेंस ले लिजिए अब मिक्सर के जार में हम दही डाल देंगे और दही डालने के बाद मैंने दूद डाल दिया शकर डाल दीजिए और condensed milk डाल दीजिए अब condensed milk डालने के बाद मैंने इससे थोड़ा सा blend कर दिया अब मैं इसमें cream डाल दिया मैंने और इसके बाद हमने इसमें essence डाल दिया अब मैं इसमें कुलफी डाल रही हूँ और इसे हम दुबारा थोड़ा सा blend कर लेंगे तो हमारी ये लसी तयार हो चुकी है इस जबरदस लसी को आप घर पर जरूर ट्राइ कीजिए और अब इसे और ज्यादा फ्लेवर्स के लिए हम इस पर थोड़ी सी whipped cream डालेंगे मैंने cream को अच्छी तरह से whip कर लिया है और मैं इसे serve करते वक्त इस पर डाल दूँगी तो ये जबरदस लसी आप घर पर ज़रूर ट्राइ कीजिए अगर आप चाहती हैं कि आपको हर recipe का correct और easy तरीखा मिले तो आप सबास best classes को ज़रूर like, share और subscribe करें Thanks for watching my video झाल